नशे के खिलाब सरकार ने एक और महत्वपूर्ण कदम बढ़ाया है ग्रमेंदी डॉक्टर नौत्ता मिश्रा ने कहा प्रदेश में हुक्का बार बंद करने का अभियान चला जा रहा है इस कारवाई को और कठोर करने के लिए इसमें एक साल से तीन साल तक की सजा और जुर्माने की राशी बढ़ा कर एक लाख रुपए करने का प्रस्ताओ ग्रेव विवाग ने विदी विवाग को भेजा है मद्य प्रदेश में हुक्का बार को प्रतिबंधित करने हे तू सिग्रेट और अन्य तमबाको उत्पाद अधिनियम 2003 में आवशक संसोधन किया जा रहा है अब जुर्माना और सजा दोनों ही बढ़ाई जा रही है मुक्यमत्य जी के निरदेश के बाद प्रदेश के अंदर संपूर प्रदेश में हुक्का बार बंद करने का अविहान चलाया था चुकि अभी तक उसमें कारवाई जो हो रही थी उसमें उस कारवाई को और कठोर करने के लिए अब उसमें एक साल से तीन साल तक की सजा का प्रावधान और प्रस्तावित ग्रह विवाग ने बिदी विवाद को किया है और जो जुर्माना था अब उसको भी बढ़ा के एक लाख रुपे तक ला रहे हैं जिससे सक्त कारवाई हो सके इस प्रिस्ताव को आंगे बढ़ा रही है सरकार और इन पर हुसका बारों पर अब प्रतिमन लगाने के लिए कानूनी मसोदा जो है उसको मंजूरी ग्रह ववाद के द्वारा कानून वववाद को बेच कर दी गई है नौतमिशन ने वैशाली ठककर सुसाइट केस को लेकर कहा कि वैशाली ठककर सुसाइट केस में 306 में प्रक्रण दर्ज किया गया है इस मामले में कारवाई की जा रही है जो प्रत्म दृश्ट्या जाँच में आया है। उस प्रत्म दृश्ट्या जाँच के हिसाब से उसमें प्रक्रण 306 पंजी बंदय कर लिया है। राहुल जी हैं और डिसा करके हैं इनके दो लोगों के उपर प्रक्रान पज्जिवत दिखिया है पड़ोस के ही रहने वाले हैं परचित हैं उनके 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 मोबाइल और लेप्टॉप अभी ओपन नहीं हुए हैं उनको ओपन किया जा रहा है इसके बाद जाच का दायरा बढ़ाया जाए जाए जा जाए रहा हैं उनकी सभा की सभा के फोटो विदेश के आ रहे हैं नरुता मिश्रा ने पूर्व सीम कमलनाथ के वोटिंग को लेकर कहा कि कमलनाथ ऐसे चिनौं में वोट डालने गए हैं जिसका परिणाम पूर्व से ही पता है उन्होंने कहा हमार आगमन से पार्टी और संगठन दोनों ही मजबूत होते हैं और ऐसे चुनाओं में वोट डालने गए जिसका परिणाम सब को मालूम है कोई भी बता देगा कि कौन जीतने वाला है जिसका परिणाम सब को मालूम है उसको आप वोट डालके एक पॉलिटिकल जो है आपचारिकता पूरी कर रहे हैं मुझे तो ऐसा ही लगता है आप देख रहे हैं दखल न्यूल